नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियां ईश्वर के आशीर्वाद से, उसकी दया से, उसकी रहमतों से सदैव भरी रहे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे बसंत पंचमी के महान त्योहार, महान पर्व, जो कि हमारे देश में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। अभी सबसे पहले संशय इस बात का है कि इसे किस दिन मनाया जाए। देखिए, इस दिन बसंत पंचमी का जो त्यौहार है उनतीस और तीस दोनों दिन लोग मना रहे हैं, लेकिन उनतीस तारीख को सूर्योदय के समय बसंत पंचमी नहीं रहेगी, जबकि तीस तारीख को सूर्योदय के समय ही पंचमी लग जाएगी, जो कि दोपहर तक रहेगी। तो हमारे हिंदू शास्त्र में जो भी तिथि सूर्योदय के समय उदित रहती है, उसी तिथि को दिन किसी भी त्यौहार को मनाए जाने का एक कह सकते हैं प्रावधान है। तो बहुत सारे लोग, बहुत सारे जो विद्वान जन हैं, उन्होंने 30 जनवरी को ही बसंत पंचमी मनाने के लिए बताया है। अगर आप लोग 29 जनवरी दिन बुधवार को यदि आप पूजन कर रहे हैं तो उस दिन पूजा का मुहूर्त है दस बजकर पैंतालीस मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट, टोटल एक घंटे उनचास मिनट की अवधि रहेगी। इसके अलावा जो पंचमी तिथि है अगले दिन अर्थात 30 जनवरी को, उस दिन आप, क्योंकि उस दिन आपको अभिजित मुहूर्त भी मिलेगा, बुधवार को अभिजित मुहूर्त भी नहीं मिलेगा, तो आप अभिजित मुहूर्त के समय भी माता सरस्वती की पूजन अवश्य कर सकते हैं, जो कि 11 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच तक होता है। अब बात करेंगे कि सरस्वती माता का अभिभार्य इस धरती पे कैसे हुआ। देखिए, सृष्टि के प्रारंभिक काल में भगवान विष्णु की आज्ञा से ब्रह्मा जी ने मानव योनि की रचना की, परंतु वो अपने सृजन से संतुष्ट नहीं थे। तब विष्णु जी की आज्ञा लेकर अपने कमंडल से जल को पृथ्वी पे छिड़क दिया उन्होंने, जिससे पृथ्वी पे कंपन होने लगा और एक अद्भुत शक्ति के रूप में चतुर्भुजी सुंदर स्त्री प्रकट हुई, जिसके एक हाथ में वीणा और दूसरा हाथ वर मुद्रा में था। वहीं अन्य दोनों हाथों में पुस्तक व माला थी। जब इस देवी ने वीणा का मधुर नाद किया तो संसार के समस्त जीव जंतुओं को वाणी प्राप्त हो गई। तब ब्रह्मा जी ने उस देवी को वाणी की देवी सरस्वती कहा। इसीलिए बसंत पंचमी के दिन को ही इनके जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। पुराणों के अनुसार श्री कृष्ण ने सरस्वती से खुश होकर इन्हें वरदान दिया था कि जो भी मनुष्य बसंत पंचमी के दिन तुम्हारी आराधना करेगा, उसे शिक्षा संबंधित और वाणी संबंधित समस्याओं का निवारण हो जाएगा। तो देखिए, आज इस विशेष जो त्योहार है, इस पे आपको कुछ विशेष उपाय मैं बताना चाहती हूँ। नोट कर लें, बहुत ही विशेष और बहुत ही सरल उपाय हैं। देखिए, सबसे पहला, बसंत पंचमी के दिन आपको पीले चावल, गुड़ और तिल का दान करना है। दान आप किसी को भी कर सकते हैं और यदि खासकर गरीब व्यक्ति को करें तो ज़्यादा अच्छा और खासकर ब्राह्मण को किया गया दान ज़्यादा सुफल होता है। इसके अलावा हाथ में पीला धागा ज़रूर पहने। यदि गुरु हो तो गुरु से अथवा अपनी माता से यह धागा बसंत पंचमी के दिन अपने हाथ से पे बनवा लें। यदि आपको क्रोध बहुत आता है तो बसंत पंचमी वाले दिन से आसमानी नीले बिंदु पर ध्यान करें धीरे धीरे जो आपका क्रोध है वो खत्म होने लगेगा। इसके अलावा यदि आपको परीक्षा से डर लगता है, नर्वसनेस लगती है, तो बसंत पंचमी के दिन से ही अपने मन में एक मानसिक बिंदु लाल रंग का बनाएँ और उस पर डेली दस मिनट आप ध्यान केंद्रित करना शुरू करें। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके अंदर का नर्वसनेस खत्म हो जाएगा। इसके अलावा प्रातः काल आप अनुलोम विलोम प्राणायाम क्या करें और इसके अलावा एक विशेष मंत्र बता रही हूँ जिसे आपको बसंत पंचमी के दिन से सिद्ध करना है और आगे इसे करते चलना है। वो मंत्र है ओम श्रीम भ्रीम सरस्वतई नमः। इसका आप जाप करें। इस मंत्र से बुद्धि बढ़ती है, ज्ञान बढ़ता है, अभिव्यक्ति बढ़ती है। यदि आप ठीक से बोल पाते हैं तो धीरे धीरे इससे धैर्य आना शुरू हो जाएगा। मतलब आपकी बोली में एक जो जल्दबाजी होती है वो खत्म होगी, आराम से आप बोलना शुरू कर देंगे, जिससे आपके शब्दों का उच्चारण बहुत अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा विद्यार्थियों में आत्मविश्वास और एकाग्रता बढ़ती है, इसलिए बसंत पंचमी को कम से कम एक हजार आठ बार इस मंत्र का जाप करें। और इसके अलावा भ्रामरी प्राणायाम कम से कम आप दस बार जरूर पूरे दिन में करा करें। इससे आपके माइंड का कंसंट्रेशन बढ़ता है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी होती है। और एक छोटा सा उपाय उनको बताना चाहूंगी जो विद्यार्थीगण हैं, आप अपने हाथ में एक हरी इलायची ले लें। हरी इलायची वो होनी चाहिए जो सूखी हुई ना हो, अच्छे काले दानों वाले हो, और उसको लेकर अपने हाथ में माता सरस्वती का मंत्र ओम सरस्वतै नमः या चंद्र देवता का मंत्र ओम सोम सोमाय नमः को ग्यारह इक्कीस बार पढ़ें। जब ये मंत्र से अभिमंत्रित हो जाए तो इस इलायची को आप चबा लिया करें मुंह में डाल के। देखिए आपके अंदर का जो नर्वसनेस है वो खत्म होगा, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी। लेकिन आपको अपने ऊपर भी ध्यान देना है। पढ़ाई तो मेहनत तो करनी ही है, लेकिन यदि आप ईश्वर को सामने रखकर या ईश्वर के साथ आप मिलकर चीज़ों को करते हैं तो निश्चित रूप से आपको जो भी सफलता मिलेगी वो अद्वितीय होगी, वो विशेष होगी। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।